Hello everyone, this is Ashoka and you are watching YouTube channel called photo factory. आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूं, जितने भी स्टूडेंट वर्ग के लोग हैं उनके लिए विशेषकर ये वीडियो है। और इस वीडियो में मैं आपको ये बता रहा हूं कि जो भी स्टूडेंट होता है, एक बच्चा होता है या बच्ची होती है, वो प्री नर्सरी से लेकर के टेंथ तक बराबर सब्जेक्ट पढ़ा जाता पढ़ाया जाता है या फिर पढ़ते हैं। उसके बाद जब इंटर के समय आती है तो हमें स्ट्रीम चूज़ करना पड़ता है। तो स्ट्रीम में जैसे कि आप साइंस ले सकते हैं, कॉमर्स ले सकते हैं, आर्ट्स ले सकते हैं और एग्रीकल्चर ले सकते हैं। ये जो स्ट्रीम में आपको एडमिशन मिलता है किसी भी स्कूल में या कॉलेजेस में, तो आपके टेंथ के परसेंटेज के अनुसार, यानी कि आप अगर आप सबसे अच्छा मार्क्स लाएँ तो आपको साइंस मिलेगा, उससे थोड़ा कम मार्क्स लाए हैं तो आपको कॉमर्स मिलेगा, उससे थोड़ा कम मार्क्स लाए तो आर्ट्स मिलेगा। और किसी किसी स्टेट में एग्रीकल्चर के भी ऑप्शन होते हैं। हमारे झारखंड, बिहार, उड़ीसा यानी कि ईस्ट इंडिया में नहीं है। कुछ राज्यों में जैसे कि महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में एग्रीकल्चर को मैं यहाँ पर इसलिए फोकस कर रहा हूँ क्योंकि हमारा जो आगे वीडियो है वो एग्रीकल्चर, बीएससी एग्रीकल्चर के लिए ही है। तो आगे चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, अगर आपने साइंस लेकर के पढ़ाई किया है प्लस टू में, तो आप कुछ सब्जेक्ट ग्रुप्स को लेकर के पढ़े होंगे, जैसे कि पीसीएम जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स होता है, और पीसीबी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होता है, पीसीएमबी यानी कि मैथमेटिक्स और बायोलॉजी साथ में रखे हैं। और एग्रीकल्चर है तो फिर आप बीएससी एग्रीकल्चर डायरेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर जैसे आप पीसीएम किए हैं यानी कि लिए हैं इंटर में, तो आप इंजीनियरिंग कर सकते हैं। पीसीबी लिए हैं तो आप मेडिकल लाइन में जा सकते हैं, वेटनरी में जा सकते हैं और फार्मेसी में जा सकते हैं। और अगर आप पीसीएमबी लिए हैं तो आप आ, मेडिकल में भी जा सकते हैं और इंजीनियरिंग में जा सकते हैं। अगर एग्रीकल्चर लिए हैं तब तो बीएससी एग्रीकल्चर में डायरेक्ट जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं एग्रीकल्चर या उससे रिलेटेड जो साइंसेस होते हैं वो क्या होता है। तो एग्रीकल्चर एक ऐसा सब्जेक्ट है जो ग्रेजुएशन में किया जा सकता है और प्लस टू में भी किया जा सकता है। प्लस टू में आ, कुछ राज्यों में चलता है और ग्रेजुएशन में मैक्सिमम हर एक इंडिया के हर एक राज्यों में ग्रेजुएशन के लिए एग्रीकल्चर सब्जेक्ट होता है। और उसके बाद आप एमएससी या पीएचडी कर सकते हैं, वो बात की बात है। पहले एग्रीकल्चर क्या होता है? एग्रीकल्चर जो है वो साइंस एंड आर्ट्स है, जिसमें कृषि से संबंधित आपको पढ़ाया लिखाया जाता है और सिखाया जाता है, जिससे आप किसान को अपना जो न्यू न्यू टेक्नोलॉजी या जो इन्वेंशन होता है वो आप लैब से लेकर के फील्ड में यानी कि लैंड में आप ले जा सकते हैं। तो आइए देखते हैं एग्री एंड एलाइड साइंसेस क्या क्या होते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं पहले नंबर में फॉरेस्ट्री है, हॉर्टिकल्चर है, फूड टेक्नोलॉजी है, डेयरी टेक्नोलॉजी है, फिशरीज है, बीटेक एग्रीकल्चर यानी कि bachelor of technology in agriculture आप कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे subjects agri and allied sciences होते हैं। और अभी मैं बताता हूँ आपको बीएससी के लिए कौन कौन से एंट्रेंस एग्जाम्स के द्वारा आप यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन पा सकते हैं। तो सेंट्रल लेवल पे यानी कि इंडिया लेवल पे आईसीएआर, जिसका फुल फॉर्म होता है Indian Council of Agricultural Research. दूसरा होता है स्टेट यूनिवर्सिटीज़, जितने भी स्टेट यूनिवर्सिटीज़ है वो अपना एग्जाम कंडक्ट कराता है। जैसे झारखंड में अगर आपको एग्रीकल्चर करना है तो आपको उसमें एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, उसके भी अलग अलग कॉलेजेस हैं, साथ साथ कॉलेजेस हैं। तो इन सारे कॉलेजेस में एडमिशन के लिए आपको एक ही एग्जाम देना पड़ता है जो कि झारखंड गवर्नमेंट यानी कि Jharkhand combined entrance competitive examination board conduct कराता है और इसका फॉर्म अभी अवेलेबल है। इस वीडियो से मैं आपको ये भी बताना चाह रहा हूँ कि हमारा जो झारखंड कंबाइंड का जो एग्ज़ाम है उसका फॉर्म अवेलेबल है और आ, उसको कैसे भरेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो इस वीडियो में आ, इस चैनल में आप लोग बने रहें ताकि जल्दी से जल्दी आप अपना फॉर्म भर सकें। और वो लास्ट डेट है आठ अगस्त यानी कि एट ऑफ अगस्त two thousand twenty को वो ख़त्म हो जाएगा, इसलिए जल्दी से जल्दी जो है आप अपना फॉर्म भर लें। और कैसे भरा जाएगा मैं इस वीडियो के जस्ट बाद वीडियो में आपको बताऊंगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें ताकि वो बेनिफिटेड हो सके। अभी अभी सी बी एस ई बोर्ड का और जैक बोर्ड का रिजल्ट आ गया है, मुझे लगता है बाकी बोर्ड का भी एग्जाम रिजल्ट आ गया है। तो अभी आपके पास एक सुनहरा मौका है एग्रीकल्चर में भविष्य बनाने का। इस वीडियो को देखने के लिए फिर से आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.